आपने इस वीडियो में टेक्ष्ट और इमेज के माध्यम से कुछ ऐसे बिंदियों पर बात करने जा रहा हूं जो कि आपको चौका देंगे जी हां डी एर फ्रेंट्स हार्डिस्क के बारे में कुछ चौकाने वाली बातें मैं आपको बताने जा रहा हूं तो ध्यान से पूर में यह हार्डिस्क ड्राइब दस गुना बड़े साइज की थी और इसमें केवल 5 MB डाटा ही इस्टोर किया जा सकता था 1980 में ही IBM ने हार्डिस्क ड्राइब बनाई जिसकी स्टोरेज केपिसिटी 2.52 GB थी जिसका साइज किसी रिप्ट्रेजी रेस्टर के बराबर था और वजन लगबग 250 केजी था हार्डिस्क ड्राइब कम्पीटर का स्टोरेज होता है यह डाटा को डिजिटल रूप में स्टोरेज या स्टोर करता है हार्डिस्क ड्राइब उपर से दिखाई देने वाला चौकार भाग नहीं वर्ण उसके अंदर लगी एक मैगनेटिक डिस्क को कहते हैं इसी मैगनेट माझनेर टिस्क पर से रहता है कि इसने टिक को तीन माटा है बदाइक सब्सक्राइब से ठेक्ट्रीए और ख्राइब द्यूंकित आपक्राइब मैं ही इमेज उस पर अंकित रह जाती है जिस कारण डिस्क रिकवरी सॉफटेर द्वारा हार्ड ड्राइब की डाटा रिकवरी किया जाना संभा होता है हार्ड ड्राइब में डाटा मापने की सबसे छोटी यूनिट है बाइट उसके बाद यह बढ़ती चली जाती है कुछ इस प्रकार इससे भी छोटी हो सकती है डियर फ्रेंट देखते हैं वन मेगा बाइट मेंज एक हजार चौवेस किलो बाइट और वन गीगा बाइट एकवाल एक हजार चौवेस मेगा बाइट वन थाउजन टॉन्टिफॉर वन टेराबाइट एकवाल वन हंड्रेट टॉन्टिफॉर गीगावाइट मिस जीवी अभी हम सिर्फ एक या दो टेराबाइट यानि लगवग एक से दो हजार जीवी की हार्ड डिस्ट ड्राइब प्रियोग कर रहे हैं लेकिन वविस में इससे भी बड़ी स्टोरिज कैप डेस्ट्राइब आने की संभावना है तो डियर फ्रेंट्स यह थी हार्ड डिस्क के बारे में कुछ रोचक जानकारी थैंक यू एरी मुट्ट